अस्सलामुअलैकुम, आज हम बना रहे हैं chicken cheese Samosa. वैसे रमज़ान स्टार्ट होने वाला है, इसीलिए मैंने सोचा कि रमज़ान की एक रेसिपी आपसे शेयर करूँ। तो आज हम बनाएंगे chicken cheese Samosa. आइए देखते हैं कि इनमें इंग्रेडिएंट्स हमें जो लगेंगे वो क्या है। सबसे पहले मैंने लिया है 500 ग्राम बोनलेस चिकन, उसको मैंने बॉईल कर लिया है हरा मसाला डाल के और थोड़ा सा नमक डाल के। बॉईल करने के बाद उसको इस तरह से श्रेड कर लेंगे। अब ले लेंगे एक कप शिमला मिर्च, मोज़रेला चीज़ लिया है मैंने, एक कप हरा धनिया और एक कप स्प्रिंग ऑनियन को इस तरह से बारीक काट लेंगे, एक कप कॉर्न्स, एक मीडियम साइज़ के ऑनियन को इस तरह से चॉप कर लिया है मैंने। अब ले लेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच काली मिरी पाउडर, दो चम्मच यहाँ पर हम ले लेंगे टमाटो सॉस, एक चम्मच ऑरिगेनो और मैंने दो हरी मिर्चों को इस तरह से बारीक काट के रख लिया है। एक चम्मच नमक ले लेंगे। चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बोल ले लिया है, उसके अंदर ये श्रेडेड चिकन ऐड कर दूंगी। चिकन ऐड करने के बाद इसमें एक कप शिमला मिर्ची जो हमने बारीक काट के रखी थी वो ऐड कर देंगे। एक कप हम ऐड कर देंगे इसमें स्प्रिंग ऑनियन बारीक कटा हुआ, एक कप हरा धनिया और जो एक मीडियम साइज़ का ऑनियन मैंने चॉप करके रखा था वो ऐड कर देंगे। एक कप कॉर्न्स, आधा चम्मच नमक और जो दो हरी मिर्ची बारीक काट के रखी थी वो ऐड कर दूंगी। अब उसी के साथ एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच काली मिरी पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच ऑरिगेनो, दो चम्मच टमाटो सॉस ऐड कर देंगे। अब साथ ही ऐड कर देंगे एक कप जो चीज़ मैंने रखा था मोज़रेला चीज़, वो चीज़ ऐड करने के बाद इन सभी मसालों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम Samosa बनाने की तैयारी करेंगे। Samosa बनाने के लिए जो पट्टियाँ होती है वो आपको मिल जाएगी बाहर मार्केट में आसानी से। आप Samosa पट्टी ले लेंगे एक, उसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। Samosa पट्टी बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, मुझे ये तरीका इजी लगता है इसलिए मैंने ये वाले तरीके से बनाई हूँ। मैंने दो चम्मच मैदे के आटे को पानी में डालकर उसका घोल बना ली थी, उसी घोल को यहाँ पर हम लगाएंगे और इसे इस तरह से चिपका देंगे। अब एक चम्मच इसमें जो है हम मसाला जो हमने बनाकर रखा था वो फिल कर देंगे। फिल करने के बाद इसे इस तरह से मोड़ लेंगे। अब इस खुली हुई साइड पर आटे का घोल लगाकर इसे भी अच्छे से चिपका देंगे। देखिए इस तरह से।
ये हो गया है हमारा समोसे का शेप रेडी। अब हम इसे रख देंगे और बाकी समोसे भी हम इसी तरह से बना लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। तेल अच्छी तरह गरम होने के बाद जो हमने समोसे बनाकर रखे थे वो इस तरह से इसमें डाल देंगे। समोसों को दोनों तरफ से अच्छा लाइट ब्राउन कर लेंगे। इसे पलटा कर भी हम इस तरह से लाइट ब्राउन कर लेंगे। जब ये अच्छे से लाइट ब्राउन हो जाए तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। मैंने फिलिंग किए हुए समोसे का इस तरह से पैकेट्स बनाकर रखी हूँ। अफ्तार में मुझे जब लगेगा जितना वो एक टाइम के हिसाब से मैंने यहाँ पर बनाई हूँ। ऐसे और भी पैकेट्स बनाए हैं मैंने, जिसको मैंने फ्रीज़र में रख दी हूँ स्टोर करके। ये देखिए हमारे जो chicken cheese Samosa है वो रेडी हो चुके हैं। इस तरह से इसे सर्व करेंगे टमाटो सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ, जैसे आपको पसंद है वैसे आप सर्व कर सकते हो। बहुत ही यम्मी लग रहे हैं, बहुत टेस्टी लग रहे हैं। आप प्लीज़ मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।